शादी के बाद ससुराल में बहू का पहला दिन जो किचन में गुजरता है, बहुत घबराहट तारी करने वाला होता है। मैके में सैकड़ों बार किए गए काम इस नई जगह पर करना बहुत मुश्किल मरहला लग रहा होता है। यही मुश्किल आज अनूशे को दरपेश थी। इसकी शादी को आज बारह दिन होने को आए थे। इन दस बारह दिनों में ससुराल वालों ने इसके चाव चोंचले उठाए थे, लेकिन अब शायद इनकी हद हो चुकी थी। सो बारहवीं सुबह जब सब नाश्ते के लिए दस्तरख्वान पर बैठ गए और अनुषा ने अपनी सास के हाथ का बना नाश्ता खाया तो सास ने लहजे में नकाहत तारी करते हुए अनुषा को मुखातिब किया था, बस बहू, अब मेरी हिम्मत तो जवाब दे गई है। तबीयत ख़राबी के बावजूद आज तो मैं तुम्हारा ख्याल करते हुए किचन में चूल्हे के आगे जाकर खड़ी हो गई कि अभी से नई दुल्हन को क्या काम पर लगाऊं, लेकिन भाई अब तुम जानो और तुम्हारा काम। जोड़ों के दर्द ने तो मेरा ऐसा पीछा पकड़ रखा है कि पाँच मिनट खड़ा रहना महाल लगता है। किचन तो आज से तुम्हारे सुपुर्द। ठीक है अम्मी, मैं तो आपसे खुद ही कहना चाह रही थी कि आपकी तबीयत सही नहीं रहती, आप आराम किया करें, मैं सारे काम संभाल लूँगी। अनुषे ने पूरे खलूस से इन्हें यकीन दिलाया था। हाँ, अपने घर में भी तो सारे कामों की जिम्मेदारी तुम्हारे ऊपर ही थी, यहाँ तो फिर सफाई के लिए मासी आती है, काम ही क्या है हमारे घर में। सास ने तो लापरवाह से अंदाज में जताया था, मगर अनुषे खामोश रही। इतना तो इसने बारह दिनों में अंदाज़ा कर लिया था कि इस घर में हर वक्त होने वाली चिक चिक की बड़ी वजह ये काम ही होता है। अमाद इसका शौहर बहन भाइयों में सबसे बड़ा था और फिर एक छोटा भाई और एक बहन थी। अमाद और इसके छोटे भाई को तो अपने काम खुद करने की आदत थी, यानी जैसे कपड़े इस्त्री कर लिए, मैले कपड़े वॉशिंग मशीन के पास रखी टोकरी में डाल दिए, मासी मशीन लगा देती थी, मगर अगले दो दिन तक कपड़े तारों पर ही सूखते रहते। सास कभी तो बेटी पर चीखती चिल्लाती कि छत पर से जाकर धुले कपड़े उतारना, मगर बेटी ना सुनती तो फिर मुलाजमा को कहती, मगर वो इन्हीं के घर की मासी थी, मिजाज इन लोगों जैसा ही पाया था, हद से ज़्यादा सुस्त, काहिल और कामचोर, साफ इनकार कर देती। बीबी जी, कपड़े धोने के पैसे देती हैं आप, उतार कर लाने और तह लगाने की थोड़ी देती हैं। एक कमबख्त, तुझे तह लगाने को कब कह रही हूँ, जा सिर्फ कपड़ों की गठरी बांध कर उतार कर ला दे, मुझसे सीढ़ियाँ चढ़ी जाती तो क्यों कहती तुझे। मुलाजमा भी धुली हुई बेडशीट में कपड़ों की गठरी बनाकर बरामदे में पीछे तख्त पर पटक देती, फिर वो गट्ठर वहीं रौनक अफरोज़ रहता। शौहर और देवर इसमें से कपड़े छान कर इस्त्री कर लेते, बेटी भी उठाकर कपड़ों को कहीं इधर उधर न रखती। नाश्ता हफ्ते में तीन चार बार बाजार से आता था। ससुर साहब पूरे घर में वाहिद बंदे थे जो सुबह फजर के लिए उठते तो आदतन सास को भी नमाज के लिए जगाने की कोशिश करते रहते।
रात के पिछले पहरी तो जाकर नींद आई है। सारी रात जिस्म में दर्द होता रहा है। ससुर साहब भी शरीफ शख्स थे। बीवी को जताना चाहते थे तो जता सकते थे कि बीवी रात को तुम्हारे खराटों से तो नींद मेरी डिस्टर्ब होती रही है, लेकिन इन्हें पता था कि इनका इतना सा कहना सास साहिबा का पारा चढ़ा देगा। वो काफ़ी तंग मिजाज खातून थीं। ससुर साहब की तबीयत की वजह से दोनों मियाँ बीवी की अच्छी निभ रही थी। ससुर साहब नमाज़ पढ़कर वॉक पर निकल जाते और वापसी पर कभी नान चने, कभी निहारी तो कभी हलवा पूरी ले आते। खुद भी नाश्ता करते और बच्चों को भी आवाज़ देकर बुला लेते। अमाद तो ऑफिस जाने से बामुश्किल बीस मिनट पहले ही उठते थे। बीवी के हाथ का नाश्ता इनको पसंद ना था। वो बिना नाश्ता किए घर से निकल जाते थे, लेकिन देवर और नंद को रेडीमेड नाश्ता बहुत पसंद था, बल्कि सास साहिबा भी जागने के बाद मियाँ का लाया हुआ नाश्ता मज़े से करती थीं। बाज़ार के खाने खा खा कर इनका वज़न बढ़ता जा रहा था। बीमारियां वाकई इनकी जान को चिमटी रहती थीं, लेकिन वो उन औरतों में से थीं जो बीमारियों को बढ़ा चढ़ाकर बयान करने के साथ साथ तंदुरुस्ती की हालत में भी ख़ुद पर ज़बरदस्ती बीमारी तारी रखती थीं। घर में रुपए पैसे की तो कोई तंगी ना थी, मगर सलीके का फुकदान था। सफाई सुथराई और कपड़े धोने के लिए मासी रखी हुई थी, बल्कि अक्सर सास साहिबा फालतू पैसे देकर इससे बर्तन भी धुलवा लेती थी। इन्हें बस दोपहर का खाना बनाना होता था। खाना वो वाफर मिकदार में पकाती थीं। दो वक्त खाकर जो बच जाता वो फ्रीज़ कर देती। दो तीन दिन बाद वही सालन दोबारा गर्म करके खा लिया जाता। सबसे बड़ा अमाद था जो पढ़ लिख कर बरसरे रोज़गार हुआ तो सास साहिबा के दिल में बेटे के सर पर सेहरा सजाने की ख्वाहिश बेदार हुई। मोहल्ले की ही रिश्ता कराने वाली खाला जी से मदद ली गई। दो चार रिश्ते देखने के बाद सास साहिबा का जी अनूशे पर आ गया। वो मतवासत घराने की खूबसूरत और पढ़ी लिखी लड़की थी। अनूशे के वालिद लाइब्रेरियन थे और अम्मी शहर के अच्छे प्राइवेट स्कूल की वाइस प्रिंसिपल थीं। अनूशे के वालिदैन को रिश्ता काफ़ी माकूल लगा क्योंकि अमाद लड़का पढ़ा लिखा और बरसरे रोज़गार था। इसके ऑफिस से छानबीन कराई गई तो लोगों ने इसे मेहनती और शरीफ बताया और सबसे बढ़कर ससुर साहब अनूशे के अब्बू को बहुत ही सुलझे हुए और माकूल लगे। अच्छी तरह सोच विचार के बाद इन्हें हाँ कर दी गई। तीन महीने के अंदर अंदर अनूशे अमाद के संग रुखसत होकर ससुराल पहुंच गई। बहैसियत जीवन साथी अमाद इसे बहुत पसंद आया था। इसके माँ बाप ने यकीनन इसके लिए बेहतरीन शख्स चुना था और जहाँ तक ससुराल का ताल्लुक था, माँ ने इसे समझा कर भेजा था कि किसी भी लड़की का ससुराल आइडियल नहीं होता। लड़की अपनी समझदारी और मामला फहमी से काम लेकर ससुराल में अपने लिए ख़ुद आसानियाँ पैदा कर सकती है और यही लड़की की सलाहियतों का असल इम्तिहान होता है।
अनूशे को अपने माँ बाप की दुआओं, इनकी तरबियत और सबसे बढ़कर अपने अल्लाह पर भरोसा था। इसे यकीन था कि बहुत जल्द इस अजनबी सरजमीन पर वो अपने कदम मजबूती से जमा लेगी। शुरू शुरू में तो सास और नंद मुरव्वत का मुजाहिरा करते हुए इसे कामों से रोकती थीं। दुल्हनों वाला प्रोटोकॉल भी दिया गया, लेकिन थोड़े दिनों के बाद नई दुल्हन के चाव चौंचले उठाने के अरमानों की शिद्दत में खातिर ख्वाह कमी आई और आखिर बारहवें दिन तो इसे किचन का चार्ज दे ही दिया गया। अनूशे ने तो सांस सुकून का लिया, क्योंकि फारिग बैठने की इसे आदत भी ना थी और जब घर के कामों के लिए हंगामा बरपा होता तो इसे ख्वामख्वाह ही अपना आप कसूरवार लगने लगता। इसकी अम्मी भी वर्किंग वुमेन थीं, लेकिन हर काम बहुत नज़्म ज़ब्त और सलीके से अंजाम पाता था। अनूशे ने बहुत छोटी उम्र से ही माँ का हाथ बटाना शुरू कर दिया था, लेकिन यहाँ ससुराल में मामला मुख्तलिफ था। वो एक बार किचन में घुसी तो किसी और ने झांकने की ज़रूरत भी महसूस नहीं की, हालांकि वो किचन में पहली बार काम कर रही थी। बेतरतीब किचन में इसे चीज़ों के सही ठिकानों का इल्म ही न था। वो वाकई परेशान और नर्वस हो रही थी और शायद इसी घबराहट में मिसालों का तनासुब कुछ गड़बड़ हो गया था। पहली बार वो इतना अच्छा खाना ना बना पाई जितना वो चाह रही थी, लेकिन बहुत बुरा भी ना बना था, गुजारे लायक था। सास साहिबा ने खाना खाते हुए तंज कर ही डाला, ए बहू, तुम्हारे घर में जब भी खाना खाया यही बताया जाता था कि तुमने बनाया है। सच सच बता, अम्मा बनाती थी या बाज़ार से आता था? अनूशे तो पानी पानी हो गई। अगले रोज़ इसने बहुत दिल लगाकर खाना पकाया और उस दिन खाना वाकई ज़बरदस्त बना था, लेकिन सब ने चुपचाप खाना खा लिया। किसी ने तारीफ़ के दो बोल तक ना बोले। जब वो खाने के बाद दस्तरख्वान समेट रही थी तब ससुर साहब ने इसे मुखातिब किया, बेटा अब गरम गरम चाय भी पिला दो, जितना मज़ेदार खाना खिलाया है चाय भी ऐसी ही लाजवाब होनी चाहिए। इतनी सी हौसला अफजाई पर अनूशे का दिल खिल उठा था। अभी बनाती हूँ अब्बू, इसने अदब से जवाब दिया। चेहरे पर पड़ी प्यारी सी मुस्कुराहट फैल गई, लेकिन सास से ये मुस्कुराहट हज़म ना हुई। ससुर पर जी ही जी में गुस्सा भी आया कि शादी को तीस बरस होने को आए थे, कभी मियाँ जी ने आज तक किसी खाने की तारीफ़ में एक लफ्ज़ ना कहा था और बहू को तो दूसरे ही दिन सर पर चढ़ाया जा रहा था। उन्होंने अपने शौहर के फ़िक्रे का असर ज़ायल करना ज़रूरी समझा था। चावलों में मामूली सी कसर रह गई थी बहू, आज तो तुम्हारा दिल रखने को चुपचाप खा लिया है, मगर आइंदा ज़रा ख्याल रखना। दवाइयाँ खा खा कर मेरा तो मैदा वैसा ही बिगड़ गया है। खाने में ज़रा सी भी ऊंच नीच हो जाए तो मेरे मैदे में दर्द पड़ जाता है। हालांकि चावलों में ज़रा सी भी कमी नहीं थी, खिले खिले चावलों वाला खुश जायका पुलाव बनाया था। फिर भी अनूशे ने फर्माबरदारी से कह दिया कि आइंदा वो इस बारे में ख्याल रखेगी। और जब अगली बार सास के कहने की वजह से चावल ज़रा ढीले रखे तो नंद ने खूब मजाक उड़ाया कि कैसे बनाकर रख दिए हैं चावल भाभी, हम कोई बीमार हैं जो ऐसी खिचड़ी खाएं।
अनूशे का मुंह तो सुर्ख हो गया, मगर वो फिर भी खामोश रही। लेकिन हर गुजरते दिन के साथ इसकी बर्दाश्त जवाब देती जा रही थी। वो जितना मर्जी दिल लगाकर खाना पकाती, सास कोई ना कोई नुक्स निकाल ही लेती। तंग आकर इसने अपनी माँ से इस बारे में मशवरा तलब किया, बेटा तुम इनसे तरीका पूछकर खाना बनाया करो। अम्मी प्लीज़ डांटिएगा मत, मैं अपनी सास की बुराई नहीं कर रही, लेकिन इन्हें खाना बिल्कुल नहीं बनाना आता। अब तक इनके हाथ की बनी जो भी चीज़ खाई है इंतहाई बेजायका होती है। इनके तरीके से पकाने लगी मैं तो ख़ुद खाना पकाना भूल जाऊंगी। अरे बेटा, मैंने ये कब कहा कि तुम इनके तरीके के मुताबिक पकाया करो? पर अम्मी अभी तो आपने मुझसे कहा कि इनसे पूछ कर खाना बनाया करो। हाँ तो मैंने सिर्फ यही कहा ना कि तुम इनसे तरीका पूछ कर खाना पकाया करो, यानी सिर्फ पूछने की हद तक। पकाओ अपनी तरह से जो तुम्हें मुनासिब लगे। देखो बेटा, बाज़ लोगों की आदत होती है कि वो अपना इख्तियार तो दूसरों के सुपुर्द कर देते हैं, लेकिन कोई इनकी ज़िम्मेदारी को इनसे बेहतर अंदाज से निभाए तो लाशऊरी तौर पर वो ये बात बर्दाश्त नहीं कर पाते और बिला वजह की तनकीद शुरू कर देते हैं। जहाँ तक मैं तुम्हारी सास को समझ पाई हूँ, उन्होंने तुम्हें किचन का चार्ज तो दे दिया है, लेकिन ये बात कभी कभार इन्हें कॉम्प्लेक्स में मुब्तला कर देती है। बस यूँ समझ लो कि अपनी राजधानी में किसी और की शराकत बर्दाश्त करना मुश्किल काम होता है। तुम ऐसा तर्ज़ अमल अपनाओ कि वो तुम्हें अहमियत मिलने पर ख़ुद को गैर अहम ना समझने लगें, बल्कि इन्हें ये बावर कराओ कि घर में इनका वजूद अभी भी बहुत ज़रूरी है और अहम है। तुम अभी अपने कामों में इनकी राय की मोहताज हो। मुझे उम्मीद है कि फिर वो तुम्हारे कामों में नुक्ताचीनी नहीं करेंगे, और अगर इनकी रविश बरकरार रही तो फिर कोई और तरकीब लड़ाएंगे। लेकिन बेटी को कोई और तरकीब लड़ाने की ज़रूरत ही महसूस ना हुई, क्योंकि माँ की तरकीब कारगर साबित रही। अनुशे दिल से इनकी अक्लमंदी की कायल हो गई। खाना पकाने से पहले अपनी सास से एक बार तरीका पूछ लेती और इस तरीके में अपनी मर्ज़ी की रद्दोबदल के साथ खाना पकाती थी, और अगर कोई तारीफ़ करता तो फराख दिली से क्रेडिट सास को दे देती कि अम्मी से पूछ पूछ कर बनाया है। सास ये जवाब सुनकर मुतमईन हो जाती। इसी तरह रोज़मर्रा ज़िंदगी में बहुत से छोटे बड़े मामले ऐसे ही थे जो अनुषा ने समझदारी से निपटाए थे। अब इसकी शादी को तीन बरस होने को आए थे और अल्लाह ने इसे एक बहुत प्यारे बेटे से भी नवाज दिया था। मजमूई तौर पर तो इसके ससुराल वालों से ताल्लुकात खासे खुशगवार थे, पर यह सब इसकी समझदारी और मामला फहमी की वजह से मुमकिन हुआ था। लेकिन जब कभी आस पड़ोस में किसी बहू और ससुराल वालों की खटपिट का पता चलता तो नंद मुस्कुराते हुए अपनी भाभी को जताती, देख लें भाभी, कदर करें हमारी, कितने अच्छे हैं हम, आज तक हमारी मामूली सी भी नोक झोंक नहीं हुई। इस बात पर अनुशे, जो कल नंद के कॉलेज के फंक्शन के लिए इमरजेंसी सूट सिलाई कर रही थी, मुस्कुराते हुए बोली, वाकई ही मैं बहुत लकी हूँ जो मुझे इतना आइडियल ससुराल मिला है। क्या ज़रूरत है तुझे इतना तैयार होकर कॉलेज जाने की, कमबख्त, पता भी है नज़र लग जाती है तुझे।
सास ने अपनी बेटी को टोका। इसमें कोई शक ना था कि सास के सब बच्चे खूबसूरती की तारीफ़ पर पूरा उतरते थे, मगर नंद पर तो आजकल अनोखा रूप चल रहा था। शायद जवानी की दहलीज पर कदम रखते ही लड़कियों पर अजीब निखार उतर आता है। इसी खूबसूरती ही की वजह से निमल ने अभी बीए भी पास ना किया था कि अच्छा रिश्ता आ गया। घर वालों को हाँ करनी ही पड़ी। सो खाला के जेठ के लड़के के साथ नंद का रिश्ता तय पा गया। अनूशे पर आजकल दोहरी जिम्मेदारी थी। नंद के साथ बाज़ारों के चक्कर लगते थे कि सास के जोड़ों के दर्द की वजह से इनका चलना फिरना महाल था। बाज़ार से वापसी पर नंद तो खुशी खुशी घर वालों को शॉपिंग दिखाने लगती और अनूशे किचन की राह लेती। ये गनीमत थी कि अनूशे का बेटा दादी, चाचू और फूफी से बहुत मानूस था, इसलिए अनूशे को तंग न करता था। कामों की ज़्यादती की वजह से कभी कभार तो अनूशे बेटे के साथ लाड प्यार करने को तरस जाती थी। अनूशे कभी अपनी माँ से थकावट की शिकायत करती तो माँ प्यार से समझाती, कामों से होने वाली थकावट तो रात सोकर उतर जाती है बेटा। हर सुबह तुम ताज़ा दम होकर बेदार होती हो, शुक्र करो इस घर में तुम्हें कोई ज़हनी टेंशन नहीं है। फिर कुछ ही तो अरसे की बात है, तुम्हारे देवर की शादी हो जाएगी, देवरानी जब आएगी तो तुम पर से काम का बोझ कम हो जाएगा। लेकिन देवर से पहले इसकी छोटी नंद की शादी थी और शादी ने तो इसे बुरी तरह से थका ही डाला था। उस रोज़ जब वो अपने शौहर अमाद और नंद के साथ ज्वेलर के पास गई थी, घर वापस लौटी तो पता चला कि नंद के ससुराल वाले चूड़ियों और जूतों का नाप लेने आ रहे हैं। नंद तो अपनी तैयारी में लग गई, लेकिन अनूशे के कंधों पर एक पुरतकल्लुफ़ लंच तैयार करने की जिम्मेदारी आ पड़ी। फिर भी मुनासिब वक्त पर अच्छे तरीके से इसने हर काम को पाया तकमील तक पहुंचाया। नंद के ससुराल वालों ने खाना खाकर दिल खोल कर तारीफ़ की, वाकई बहुत जायका है आपकी बहू के हाथ में, हर चीज़ लाजवाब होती है। नंद फ़ौरन ही बोल पड़ी कि भाभी वाकई खाना मज़े का बनाती हैं, लेकिन तरीका अम्मी से पूछती हैं। बस यूँ समझें कि रेसिपी अम्मी की और मेहनत भाभी की। अनूशे ने दिल में ही शुक्र अदा किया कि इसे मेहनत का क्रेडिट तो किसी ने दिया। अल्लाह अल्लाह करके नंद की शादी के हंगामे ख़त्म हुए और वो पिया देश सुधार गई। इसकी शादी के बाद अनूशे ने सुकून का सांस लिया था। अनूशे की नंद भी अपने ससुराल में बड़ी बहू थी। शादी के दो हफ्ते बाद इसे खीर पकवाई की रस्म पूरी करवा ली गई थी। उस दिन नंद बार बार माँ को फ़ोन खड़का रही थी। ससुराल में पहली बार कुछ पकाते हुए वो बहुत घबरा रही थी। खीर के साथ साथ इसे दोपहर के खाने की भी तैयारी करनी थी। सास ने अपनी बेटी को पकाने का तरीका भी बता दिया। पास खड़ी अनूशे का जी चाहा कि वो सास के हाथ से फ़ोन लेकर ख़ुद अपनी नंद को गाइड करे, लेकिन सास ने पहले ही खुदाफिज कहकर फ़ोन बंद कर दिया।
बहू मेरे सर में तेल की मालिश कर दो, थोड़ी देर बाद मैं नहाऊंगी, सास ने इसे मुखातिब किया। अनुषे ताबेदारी से सास का हुक्म बचा लाई। इनके सर में तेल लगाकर इनके कपड़े प्रेस किए। इतने में देवर के कुछ दोस्त आ गए। भाभी प्लीज़ चाय के साथ कुछ और हो सके तो बना दीजिएगा, आज बहुत अरसे बाद मेरे दोस्त आए हैं। अनुषे ने झटपट आलू उबालने के लिए रख दिए। इतनी जल्दी तो आलू के कटलेस ही बन सकते थे। फ्रिज में पड़ी मिठाई के डब्बे में से चार पांच रसगुल्ले बरामद हो गए। छोटी सी प्लेट में सजा दिए। मिठाई, निमको, चाय और कटले सजाकर देवर को आवाज़ देकर बुलाया। थैंक यू भाभी, थैंक यू सो मच। वो भाभी की क्विक सर्विस पर बहुत ही शुक्रगुजार हुआ। शाम के वक्त नंद का फ़ोन आया। इसका मूड सख्त ऑफ था। अम्मी पता नहीं आपने कैसा तरीका बताया था, मुझसे तो कोई भी चीज़ ढंग की नहीं बनी। ससुराल में पहला इम्प्रेशन ख़राब पड़ गया। माँ से खफगी का इजहार करके फ़ोन बंद कर दिया। भूल चूक खुद से हो गई है और नाम माँ का लगा रही है, कमीनी कहीं की। दो तीन दिन बाद फिर निमल का फ़ोन आया। माँ से किसी डिश का तरीका पूछ रही थी। पता नहीं पिछला तजर्बा भूल गई थी या माँ से पूछे बिना कोई चारा ही ना था। आज अनुषे सास के पास ना थी, वरना वो ज़रूर इनके हाथ से मोबाइल लेकर अपनी नंद को सही तरीका बता देती। शाम को नंद अपने शौहर के साथ आ गई। थोड़ी देर बाद इसका शौहर चल पड़ा। अनुषे ने उठते हुए नंदोई को कहा कि हम आपका रात के खाने पर इंतज़ार करेंगे। नंदोई बहुत शुक्रिया भाभी कहकर चलता बना। अनुषे कुछ देर तो सबके साथ पास बैठी रही, फिर उठकर किचन में चली गई। घर में नई ब्याही बेटी को दाल सब्ज़ी तो नहीं खिलाई जा सकती थी, कुछ ना कुछ एहतमाम तो ज़रूरी था। वो फ्रिज खोलकर चीज़ों का जायज़ा लेने लगी। फ्रीज़र में चिकन मौजूद था। इसने चिकन कढ़ाई बनाने का सोचा था, फिर ख्याल आया कि नंद से ही पूछ ले कि इसका कुछ और खाने को जी तो नहीं चाह रहा। लाउंज में दाखिल होने से पहले ही इसे ठटक कर रुकना पड़ा, क्योंकि नंद वहाँ धुआंधार अंदाज में रो रही थी। सच अम्मी, मैं बता नहीं सकती आज कितनी इंसल्ट हुई मेरी। पूरा घराना इकट्ठा था खाने की मेज़ पर। मेरे हाथ का खाना खाकर हर किसी ने अपने अपने अलग ही कमेंट्स दिए। बज़ाहिर सब मजाक कर रहे थे, लेकिन शर्मिंदगी के मारे मेरा बुरा हाल हो रहा था। आपको जाने मुझसे क्या दुश्मनी है जो मुझे उल्टे सीधे तरीके बता देती हैं। पहली बार मैंने सोचा था कि मुझसे ही कोई भूल चूक हो गई होगी। आज तो मैंने आपको फ़ोन किया था और नोटबुक साथ रखी थी। जो कुछ आप बताती गई मैं नोट करती गई, उसी के मुताबिक खाना पकाया, जो इतना बदमज़ा और बुरा बना। अरे माँ हूँ मैं तेरी, दुश्मन थोड़ी ना हूँ, क्यों गलत बताने लगी तुझे भला, तू मुझ पर बिगड़ रही है। इतने में देवर बोला, तुम अम्मी से क्यों पूछती हो, अम्मी तो आउट ऑफ प्रैक्टिस हो रही हैं, तुम अनुषे भाभी से पूछ लिया करो। भाभी भी तो अम्मी से ही तरीका पूछ कर पकाती हैं। अम्मी इन्हें तो लाजवाब तरकीबें बताती हैं और मुझे जाने क्यों ठीक से कुछ नहीं बताती।
देवर जो अपने बहन भाइयों में सबसे मुंह फट और बदलिहाज था, इससे अब मज़ीद ज़ब्त ना हो सका। कहने लगा, अनुशे भाभी की शादी को तीन बरस होने को आ रहे हैं और भाई तुम्हारी यादाश्त इतनी कमज़ोर नहीं हो गई कि तुम्हें याद ही ना हो कि तीन बरस पहले इस घर में खाना वगैरह बनाने की क्या रूटीन थी और कितना लाजवाब खाना बनता था। अक्सर बाजारी खाना खाते थे हम और अम्मी एक दिन पकाकर तीन दिन तक हमें खिलाती रहती थीं। शायद इसीलिए हम सब बाहर के खाने को तरजीह देते थे। घर का जायकेदार खाना क्या होता है, इस बात का हमें इल्म तो अमाद भाई की शादी के बाद पता चला। और तुम आज जो बिला वजह रोती धोती मैके आई हो, अपने अंदर कुछ बर्दाश्त पैदा करो। तुम्हें तो इंतहाई बदमज़ा खाना पकाने पर बातें सुननी पड़ी ना, जबकि भाभी को तो अच्छा पकाने के बावजूद तनकीद का निशाना बनना पड़ता था। भाभी अक्लमंद थीं, तरीका अम्मी से पूछकर अपनी मर्ज़ी का खाना पकाने लगीं। अम्मी भी खुश और हम सब भी खुश। ये होता है अकल का दुरुस्त इस्तेमाल, मगर तुम में अकल हो तो तब ना। देवर ने तो सूरत हाल का ऐसा बेलौग तज्ज़िया किया था। बाहर खड़ी अनुषा देवर की बात सुनकर हैरान रह गई। इसे हरगिज़ अंदाज़ा ना था कि वो इतना बारीक बीन होगा। सास तो बेटे की बात सुनकर कुछ बोलने ही लगी थी कि ससुर साहब बोल पड़े, मेरा बेटा सही कह रहा है, तुम्हें अपनी माँ की बजाय अपनी भाभी की रहनुमाई दरकार है बेटी। सिर्फ खाना पकाने के मामले में ही नहीं बल्कि ससुराल में किस तरह एडजस्ट हुआ जा सकता है, तुम्हें बेहतर तौर पर तुम्हारी भाभी गाइड करेगी। जिस तरह तुम्हारा भरा पड़ा ससुराल है, इसी तरह अनुशे पर भी भरे पड़े ससुराल की जिम्मेदारी पड़ी थी और वो ये जिम्मेदारी बेहतरीन एहसन निभा रही है। इस पर इस बच्ची की मज़ीद अच्छाई ये है कि हर आए गए के सामने तस्लीम करती है इसका ससुराल एक आइडियल ससुराल है, जबकि सच तो ये है कि वो ख़ुद एक आइडियल बहू है। तुम्हें अपनी भाभी से ही सबक लेना होगा कि वो किस तरह ख़ुद से वाबस्ता तमाम रिश्तों को खुश असलूबी से निभा रही है। ससुर साहब बोल रहे थे और दरवाजे की ओट में खड़ी anoshe की आंखें भीग गईं। कभी कभार इसके दिल में ख्याल आता था कि ससुराल की खिदमत करते करते वो अपनी ज़ात की नफ़ी कर रही है। इस मुशक्क़त से क्या हासिल होगा? ससुराल वाले तो फिर भी इसे क्रेडिट ना देते थे। घर में अमन व सुकून की फ़िज़ा का सारा क्रेडिट खुद ले लेते थे। लेकिन आज देवर और ससुर की बात सुनकर एहसास हुआ था कि ससुराल में भी इसके कदरदान मौजूद हैं और दिल से की गई मेहनत कभी ना कभी रंग ले ही आती है। देवर कहने लगा, अनुशे भाभी ने तो वाकई मिसाली बहू बनकर मेरी आने वाली बीवी के लिए मुश्किल पैदा कर दी है। आजकल की लड़कियों में इतना स्टेमिना कहाँ कि वो घर भर की जिम्मेदारियाँ इतनी खुश असलूबी से निपटाएं। जब मेरी आने वाली बीवी का मुआजना भाभी से होगा तो नंबर वन भाभी ही होगी, देवर ने मुस्कुराते हुए कहा। अनुशे भीगी पलकों और मुस्कुराते लबों के साथ वापस किचन में पलट गई। किचन के काम निपटाते हुए इसके हाथों में पहले से ज़्यादा फुर्ती थी। रात के खाने पर इसने चिकन कढ़ाई के साथ मटर पुलाव और फ्रूट सलाद भी बना दिया। सबने सीर होकर खाना खाया था और खाने के बाद सास ने इसे मुखातिब किया, बहू, ज़रा अपनी नंद को भी तरीका समझा देना, मैं तो सब भूल गई हूँ, वरना इससे भी ज़्यादा मज़े की कढ़ाई बनाती थी मैं। अनुषा ने हंसते हुए कहा। ठीक ठीक है अम्मी, मैं बता दूंगी। ढेरों ढेर बर्तन धोकर इसने अपने लिए एक कप चाय बनाई। किचन में काफ़ी देर खड़े होकर काम करने की वजह से कमर में इसे दर्द जो हो रहा था। बेडरूम में आकर इसने चाय के साथ पेन किलर ली, अपने बेटे को इसके पापा की गर्दन से बाहर निकाला। अनुषा ने मोहब्बत भरी निगाह सोते हुए शौहर और बेटे पर डाली, फिर ख़ुद भी इनके पहलू में लेट कर सोने की कोशिश करने लगी। जल्दी आज वो नींद की वादी में उतर गई, क्योंकि आज इसे बहुत ही मुतमईन और पुरसकून नींद आ रही थी।